हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से यूपी की जीके की क्लास में। देखिए, जैसा आपको पता है कि हम लेखपाल और यूपी Head Operator यानी यूपी पुलिस में जो हेडक्वार्टर की Head Operator की वैकेंसी है उसके लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो जैसा आपको पता है, हमने यूपी जीके स्टार्ट की हुई है और जितनी भी अभी तक हमने यूपी पढ़ी है वो टोटल अभी तक घटना चक्र से की है। तो अगर आपने पुरानी वीडियो देखी होंगी तो आपको पता चल गया होगा कि हमने कितने टॉपिक ऑलरेडी कंप्लीट कर लिए हैं। एक बार मैं फिर से आपको बता देता हूँ, हमने यूपी की एक नॉर्मल इंट्रोडक्शन क्लास ली थी जिसमें हमने सारे यूपी के बारे में जो फैक्चुअल चीज़ें हैं वो जानी थी। राज्यपाल कौन है, मुख्यमंत्री, राज्य पुष्प, राज्य पक्षी, ये सारी चीज़ें, कितने मंडल हैं, कितने ज़िले हैं, ये सारी चीज़ें। उसके बाद हमने वाइल्ड लाइफ, यूपी की वाइल्ड लाइफ पढ़ी। उसके बाद हमने ट्राइब्स यानी जनजातियाँ और फिर हिस्ट्री स्टार्ट की थी हमने यूपी की, वो कंप्लीट की। हिस्ट्री के बाद हमने आर्ट एंड कल्चर, तो ऐसे ऐसे टॉपिक जितने भी यूपी से रिलेटेड जिनमें से क्वेश्चन आते हैं, हमने ज़्यादातर टॉपिक कंप्लीट कर लिए हैं जो मेन मेन टॉपिक होते हैं। तो देखिए, उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज एक छोटा सा टॉपिक है उत्तर प्रदेश की जलवायु यानी कि Climate of UP. देखिए, ये बहुत छोटा सा टॉपिक है, टोटल सारी इसमें फैक्चुअल चीज़ें हैं। वीडियो बनाने की इतनी कुछ खास ज़रूरत थी नहीं, लेकिन मैंने सोचा जब मैं एक तरीके से हम कंप्लीट यूपी पढ़ रहे हैं तो इसको भी थोड़ा सा समय दे दिया जाए। तो आज देखिए, कुछ ज़्यादा चीज़ें इसमें बताने के लिए होती नहीं है, तो मैंने Climate and Soils यानी मृदा या मिट्टियाँ जो होती हैं यूपी की, Climate and Soil, अब मैंने दोनों को एक साथ ही एक पार्ट में कंप्लीट करूँगा। ठीक है, क्योंकि देखिए ये सारी चीज़ें फैक्चुअल चीज़ें होती हैं, इसमें कुछ ऐसा बताने का नहीं होता है। कब अब जब मैं आपको पढ़ाऊँगा तो आपको खुद समझ आ जाएगा कि इसमें आपको क्या पता होना चाहिए और किन चीज़ों के बारे में आपसे बात कर रहा हूँ। तो देखिए, स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को एंड में लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा अगर आपको पसंद आए तो। और दूसरी बात, अगर आप Head Operator की तैयारी कर रहे हैं तो मैंने Head Operator के लिए साइंस कंप्लीट करवा दी है, यानी जो जीएस वाले पोर्शन की साइंस है मैंने वो कंप्लीट करवा दी है बिल्कुल टॉपिक वाइज। बाकी जो फैक्चुअल जो नो एक नॉर्मल साइंस होती है जो हर एक एग्जाम में पूछी जाती है वो मैं एक दो दिन में स्टार्ट करूँगा, क्योंकि देखिए यूपी में हमने मेन मेन सारे टॉपिक कंप्लीट कर लिए हैं तो इसका कुछ ज़्यादा बचा नहीं है। जैसे आज हम दो टॉपिक एक साथ कंप्लीट करेंगे, इसी तरीके से एक दो दिन में अपनी ये पूरी यूपी कंप्लीट हो जाएगी। तो देखिए, मेरी रिक्वेस्ट यही है कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, डायरेक्ट पॉइंट पर आते हैं। आज हम पढ़ेंगे उत्तर प्रदेश की जलवायु यानी कि Climate of UP, ठीक है। देखिए इसमें इतना बड़ा कुछ टॉपिक है नहीं, ना इतना आपको डीप पढ़ना होता है, ठीक है। तो जो जो मैं आपको बताऊंगा वो सारी फैक्चुअल चीज़ें होंगी और वो आपको पता होनी चाहिए, सिर्फ एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है आपको ये सारी चीज़ें, ठीक है। चलिए देखिए, जो उत्तर प्रदेश में जलवायु पाई जाती है उसको हमने जो माना जाता है वो तो आर्द्र एवं उष्ण प्रदेश, उष्ण Climate माना जाता है। इंग्लिश में इसके बोलते हैं humid sub tropical, humid sub tropical region, ठीक है। तो मैं थोड़ा जी क्लीन सा लिख देता हूँ। इंग्लिश में तो आर्द्र एंड उष्ण प्रदेश बोलते हैं और हिंदी में इसको बोलते हैं humid sub tropical region, humid sub tropical region. एक तो हमने इस पार्ट में बांटा इसको, और दूसरा moderate, moderate humid sub tropical. देखिए वही है आर्द्र, आर्द्र एवं उष्ण और साधारण आर्द्र एवं उष्ण, यानी ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल और moderate humid sub tropical region में बांटा है हमने इसको। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो यही आता है कि यूपी की जलवायु कैसी है, तो आपको लिखना है आर्द्र एवं उष्ण, यानी ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल, ठीक है। और इसके बाद देखिए इस हमने दो पार्ट में किस तरीके से डिवाइड किया है इसको। हमने इसको इस तरीके से डिवाइड किया, जो आपका ह्यूमिड और सब ट्रॉपिकल यानी आर्द्र एवं उष्ण तराई और पूर्वी उत्तर प्रदेश में, यानी कि जो वार्षिक वर्षा होती है, तो इसके अंदर आपको 100 से 180 जो आपका ह्यूमिड है यानी आर्द्र उष्ण है, और मॉडरेट में आपकी नॉर्मली 80 से 100 सेंटीमीटर की वार्षिक वार्षिक यानी एनुअल रेनफॉल होती है, ठीक है। तो इसमें सिर्फ आपको यही याद करना है कि यूपी की Climate कैसा है, यानी यूपी की जलवायु कैसी है, तो आर्द्र एवं उष्ण है। और वर्षा कितनी होती है, अगर उसने पूछा सिंपल वर्षा कितनी होती है तो आपको लिखना है 80 से 180, ठीक है। और अगर उसने पूछा आर्द्र साधारण आर्द्र एवं उष्ण में, तो आपको अलग अलग ही पता होनी चाहिए, 100 से 180, 100 से सौ, सॉरी 80 से 100, ठीक है। चलिए, ये क्यों, क्योंकि देखिए ये जो प्लेन एरिया होता है, अगर आपको ने अगर यूपी का मैप देखा होगा तो इधर आपने सहारनपुर से लेकर जो आपका देवरिया तक इलाका है, ये थोड़ा सा पहाड़ी इलाका है, ठीक है, अगर मैप उठाइए, देखिए मैं थोड़ा रफ सा मैप बना के दिखाता हूँ आपको। जैसे ये हमारा यूपी कुछ इस तरीके से है ये, तो ये जो इलाका है आपका, ये थोड़ा आपका थोड़ा पथरीला इलाका है, यानी थोड़ा माउंटेनियस इलाका है, और नीचे का आपका टोटल प्लेन इलाका है। तो इस इलाके में जो है आपका ज़्यादा वर्षा होती है और यहाँ पर आपकी थोड़ी सी कम वर्षा होती है। ठीक है, चलिए इतना तो आपको पता चल गया होगा। नेक्स्ट है मौसम पूछ लिए जाते हैं कितने मौसम है, तो यूपी में आपको जनरली वही तीन मौसम मिलेंगे। एक तो आपका सबसे पहला समर यानी गर्मी का, दूसरा विंटर यानी सर्दियों का, और तीसरा आपका रेनी सीज़न या मानसून कह देते हैं या ऑटम कह देते हैं। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले देखिए जो मैं आपको बताऊंगा और जो आप सिर्फ जो मैं आपको बोलूँ सिर्फ आपको इस चैप्टर में वही पढ़ना है, क्योंकि ये इतना इम्पोर्टेंट चैप्टर नहीं है जीके के लिए, क्योंकि इसमें ज़्यादा क्वेश्चन आपको पढ़ने नहीं होते हैं। अगर आप घटना देखिए मैं घटना चक्र से पढ़ा रहा हूँ तो मुझे भी इसमें इतना ही मैटर मिला, तो इससे ये समझ आता है। अगर आपने पिछले एग्जाम भी दिए होंगे और घटना चक्र पढ़ते होंगे तो आपको पता होगा घटना चक्र कोई ऐसी वैसी किताब नहीं है। यूपी के लिए सबसे बेस्ट जो किताब मानी जाती है वो आपकी घटना चक्र ही है। ठीक है, तो देखिए अगर उसमें इतना सा दिया हुआ है तो यही आपके लिए सफिशेंट है और ये इतना ही सफिशेंट है। आपने कोई एग्ज़ाम दिया होगा यूपी का तो आपको पता चल गया होगा कि इसमें से कभी कभी एक आध क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। ठीक है, चलिए तो उत्तर प्रदेश में मुख्यतः तीन ऋतुएं यानी मौसम है, वर्षा, ग्रीष्म और शीत ऋतु। ये पूछ लिया जाता है जो कोपन के अनुसार उत्तर प्रदेश की जलवायु को किस कैटेगरी में रखा गया है, तो आपको पता होना चाहिए सी डब्ल्यू जी कैटेगरी में, यानी शुष्क शीत वाला मानसूनी प्रकार। ठीक है, फिर थॉर्नवेट थे, उन्होंने इसको सी बी डब्ल्यू अर्थात सम शीतोष्ण उपार्द्र जलवायु में बांटा। ठीक है, तो इन दोनों का नाम आपको पता होना चाहिए। पहला कोपन ने सी डब्ल्यू जी के अकॉर्डिंग और थॉर्नवेट ने सी बी डब्ल्यू के अकॉर्डिंग। इनके फुल फॉर्म और ये क्या होते हैं इसको आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ये एक ज्योग्राफी के टॉप ज्योग्राफी के टर्म्स होती हैं। ये सी डब्ल्यू जी ही नहीं, A A, A B, C W A, C B C इस तरीके से होती हैं। काफ़ी लंबा पूरा चार्ट होता है, अगर आपको पढ़ना है तो आप गूगल पर ट्राई कर लीजिएगा। वैसे इसकी पढ़ने की आपको ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको यही पता होना चाहिए कोपन के अनुसार कौन सी होती है और थॉर्नवेट के हिसाब से कौन सी होती है।
देखिए नेक्स्ट है आपका शीत ऋतु यानी विंटर सीजन। तो देखिए इसमें आपसे क्या पूछेगा, अवधि बिल्कुल नहीं पूछेगा, सर्वाधिक ठंडा महीना पूछेगा अगर पूछा तो कि विंटर सीजन में यूपी का सबसे ठंडा महीना कौन सा होता है, यानी जिसमें सबसे ज़्यादा ठंड पड़ती है, यानी सबसे कूल मंथ कौन सा होता है, कोल्डेस्ट मंथ कौन सा होता है, तो आपका जनवरी। ठीक है, चलिए इसमें आपको यही पता होना चाहिए। औसतन तापमान नहीं पूछेगा, ये इसमें से आपका कुछ भी नहीं पूछेगा, क्योंकि देखिए इसमें कुछ पूछने लायक है भी नहीं, क्योंकि ये सारी चीज़ें एवरेज पर काम करती हैं। देखिए यहाँ पर 27.2, 28 तो ये आपसे नहीं पूछे है, क्योंकि हर बुक में ये अलग-अलग दिया होता है। कहीं पर आपको 27.3 दिख जाएगा, कहीं पर 27.1 दिख जाएगा, इस तरीके से। सिर्फ आपको इसमें ये याद रखना है कि सबसे ठंडा महीना जनवरी का होता है, और आप अगर हो सके तो अवधि भी याद कर लीजिएगा, अक्टूबर से फरवरी तक का महीना होता है। ठीक है, चलिए, और वर्षा कितनी होती है, 7 से 10 सेंटीमीटर, बस इससे ज़्यादा आपको इसमें कुछ मालूम नहीं होना चाहिए, ना उसकी आपको ज़रूरत है। नेक्स्ट है ग्रीष्म यानी समर। इसमें आपको 3-4 पॉइंट याद रखने हैं। जैसे लू की डेफिनेशन ही आ जाती है कि ग्रीष्म ऋतु में पश्चिम की ओर से चलने वाली शुष्क और गर्म हवाओं को क्या कहा जाता है, तो लू, ये आपको पता ही है। ठीक है, साथ में ये पूछ लिया जाता है जो लू हवाएं चलती हैं वो किस तरीके की होती हैं, शुष्क एवं गर्म। इसी तरीके से चार आपको ऑप्शन दे देगा, उसमें से आपको एक ऑप्शन पर टिक करना होगा। ठीक है, और इसमें से पूछ लेगा कि वो लू की दिशा क्या होती है, जो गर्मी और गर्मियों के मौसम में लू चलती है उनकी दिशा क्या होती है, तो वो पश्चिम की ओर बहने वाली गर्म और शुष्क हवाएं होती हैं। देखिए कितने क्वेश्चन बने आपके लू से। ठीक है, तो लू के बारे में आपको पता होना चाहिए कि किस कौन सी डायरेक्शन है इनकी, पश्चिम की ओर बहती हैं और शुष्क और गर्म हवाएं होती हैं। ठीक है, नेक्स्ट ये फैक्ट है एक कि सबसे कम गर्मी कौन से ज़िले में पड़ती है, तो सबसे कम गर्मी आपकी बरेली ज़िले में पड़ती है। सबसे अधिक, सबसे अधिक आपकी झांसी और आगरा ज़िले में पड़ती है। अवधि देखिए मध्य मार्च से मध्य जून, ठीक है, एक एवरेज ही आ गया है, एक बार रीड कर लीजिएगा, इससे ज़्यादा कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बाद आपका सर्वाधिक औसतन तापमान यानी कि हाईएस्ट एवरेज टेम्परेचर कहाँ पर रहता है, तो वो आपका बुंदेलखंड का क्षेत्र होता है। क्यों? क्योंकि देखिए जो आपकी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है यानी कर्क रेखा है, उसके सबसे पास बुंदेलखंड का रीजन पड़ता है। तो आपको पता है कि जहाँ पर कर्क रेखा होती है यानी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर होती है, वहाँ पर आपका गर्मी ज़्यादा रहती है, उसके दोनों तरफ गर्मी ज़्यादा रहती है। ठीक है, चलिए तो इसमें आपको क्या क्या याद रखना है। इसमें आपको ये याद रखना है कि अवधि क्या होती है, मार्च से जून तक। सबसे ज़्यादा गर्मी आपकी झांसी और आगरा ज़िले में पड़ती है, सबसे कम गर्मी बरेली ज़िले में, और लू गर्मियों में पश्चिम की ओर चलने वाली शुष्क और गर्म हवाओं को हम लू कहते हैं। ठीक है, और सब औसतम यानी एवरेज हाईएस्ट टेम्परेचर किसका होता है, तो वो आपका बुंदेलखंड का रीजन का है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है आपका रेनी सीज़न यानी वर्षा ऋतु। तो इसके अंदर आपको देखिए क्या क्या याद रखना है। सर्वाधिक वर्षा कब होती है, तो जुलाई और अगस्त के महीने में। ठीक है, उसके साथ साथ आपको इसमें एक पॉइंट नहीं दिया हुआ है, मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें क्या याद रखना है। इसमें आपको हाईएस्ट रेनफॉल कहाँ होती है, यानी सबसे ज़्यादा बारिश कौन से ज़िले में होती है, तो हाईएस्ट तो होती है आपकी गोरखपुर, गोरखपुर। और लोएस्ट देखिए जब सब हाईएस्ट होती है तो लोएस्ट भी होती होगी, तो लोएस्ट होती है आपकी मथुरा ज़िले में। सबसे ज़्यादा बारिश आपकी गोरखपुर ज़िले और सबसे कम बारिश आपकी मथुरा में होती है, ये तो पता ही होना चाहिए। ठीक है, फिर ये पूछ लिया जाता है कि जो यूपी में मानसून आता है उसका सबसे ज़्यादा प्रभाव किस, मतलब कि यूपी में जो मानसून आता है वो कहाँ से उठ के होता है। देखिए मानसून क्या होता है, हवाएं होती हैं, वो हवाओं के साथ आपका वाटर वेपर्स आती हैं, बादल आते हैं और बरस कर जाते हैं। तो वो पूछ रहा है, क्वेश्चन पूछता है कि कहाँ से उठता है मानसून जो यूपी में आता है, तो आपकी बंगाल की खाड़ी से प्राप्त होता है। यानी जो आप बारिश यूपी में रहने वाले जो बारिश देखते हैं वो उसका अधिकतम बंगाल की खाड़ी से मानसून आता है। ठीक है, चलिए फिर नेक्स्ट है बंगाल की खाड़ी से उठने वाली मानसून जो बिहार के मैदान से होता हुआ उत्तर प्रदेश में प्रवेश करता है उसे पुरवा बोलते हैं या पुरवाई बोल देते हैं इसको। जैसे गर्मियों में बहने वाली आपकी हवा लू कही जाती है, इसी तरीके से पुरवा बोल, बोला जाता है जो मानसून के दिनों में हवा चलती है। और कहाँ से आती है वो? बंगाल की खाड़ी से। किधर की साइड से? बिहार होते हुए। ठीक है, चलिए तो क्या क्या इसमें आपको याद रखना है। सबसे पहले सबसे अधिक वर्षा कहाँ होती है, ओ सॉरी सबसे अधिक वर्षा किस महीने में होती है? सबसे ज़्यादा मैंने आपको बताया गोरखपुर में होती है, और सबसे कम आपकी मथुरा में होती है। डायरेक्शन आपको पता है, बंगाल की खाड़ी से यूपी बिहार होते हुए जो हवा आती है उसे पूरब कहते हैं। और मानसून बनता कहाँ से है? यूपी में जो मानसून होता है वो बंगाल की खाड़ी से होता है। ठीक है, चलिए तो देखिए ये आपका सिर्फ क्लाइमेट था इसका, इससे ज़्यादा आपको इसमें कुछ पता नहीं होना चाहिए, ना ही आपको पढ़ने की ज़रूरत है। ठीक है, चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट छोटा सा टॉपिक है वो आता है मृदाएँ यानी मिट्टियाँ, सॉइल्स इन यूपी। तो इसमें भी आपको ज़्यादा कुछ याद नहीं रखना है, जो जो मैं आपको पॉइंट बताता चलूँ। देखिए आप अगर घटना चक्र भी उठाएंगे, कोई बुक, कोई भी एक्स वाई जेड कोई भी बुक उठा लीजिए, अरिहंत की, ल्यूसेंट की, घटना चक्र उठाइए, कोई भी एक्स वाई जेड बुक उठाएंगे आप तो आपको उसमें जितने भी ये मिट्टियाँ और क्लाइमेट पे हद से ज़्यादा आपको एक चैप्टर, एक पेज मिलेगा बस। एक पेज भी आपको कंप्लीट क्लाइमेट पर नहीं मिलेगा। अब लिखने को वो कितना ही लिख दें, सब आपके सिर के ऊपर से है, क्योंकि वो बेफालतू की चीज़ें होंगी, उनसे आपको कोई लेना देना नहीं होगा। जो भी चीज़ आपको पता होनी चाहिए थी वो मैंने आपको बता दी। ठीक है, तो इसी तरीके से एक छोटा सा टॉपिक है सॉइल्स इन यूपी। इसमें से ज़्यादा क्वेश्चन मुश्किल से ही पूछे जाते हैं, ज़्यादातर अगर पूछा जाता है तो एक आध क्वेश्चन वो क्लाइमेट से पूछ लेता है। ठीक है, चलिए देखिए सबसे पहली चीज़ क्या है कि प्रोफेसर हैं प्रोफेसर वाडिया, कृष्णन और मुखर्जी के वैज्ञानिक रिसर्च के आधार पर उत्तर प्रदेश की मिट्टियों का विभाजन इस तरीके से किया गया। किस तरीके से? तो देखिए गंगा के विशाल मैदान की नूतन और उपनूतन मिट्टियाँ। अब आप इंग्लिश वाले बोलेंगे कि ये नूतन और उपनूतन क्या होता है, तो नूतन और उपनूतन होता है एलुवियल सॉइल, यानी एक हो गई आपकी एलुवियल सॉइल और दूसरी हो गई आपकी न्यू एलुवियल सॉइल, यानी नई मिट्टी जो होती है एक तरीके से आप ऐसे समझिए। ठीक है, नूतन मतलब एलुवियल। तो गंगा के विशाल मैदान यानी जो आपके जो गैंगेटिक प्लेन होता है, इंग्लिश वाले के लिए जो गैंगेटिक प्लेन होता है, गंगा के आसपास का क्षेत्र होता है, वहाँ पर आपको एलुवियल और न्यू एलुवियल मिलेंगे। और दूसरा का बुंदेलखंड की मिट्टियाँ या दक्षिण पठार, जो मैंने आपको, अगर आपने फिजियो जो फिजिकल डिवीज़न वाली यूपी की क्लास ली होगी तो आपको पता होगा, हमने एक छोटा सा डिवीज़न पढ़ा था, मैंने उसमें आपको बताया था बुंदेलखंड का रीजन थोड़ा पथरीला है, छोटी मोटी पठारें हैं, चार सौ साढ़े चार सौ मीटर तक की होती हैं। कुछ जगह पर आपको जो कैमूर्स की पहाड़ियाँ हैं वो आपको छः सौ मीटर तक ऊंची दिखेंगी, वहाँ पर कोई ख़ास फसल होती नहीं है। ठीक है, तो जो वहाँ की मिट्टियाँ हैं उसको बुंदेलखंड की मिट्टी के हिसाब से विभाजन किया गया है। दक्षिण पठार की प्राचीन रवेदार और विद्यान शैल की मिट्टियाँ। अब देखिए ये रवेदार, रवेदार का मतलब होता है आपका जो ग्रैन्यूल्स होते हैं।
यानी रवेदार जैसे आप सूखा रेत सा समझिए, जो मिट्टी जिसके अंदर कुछ ज़्यादा आपकी वैसी ना हो जिसमें आप खेती बाड़ी कर पाएँ, वो एक कुछ रेत तरीके की रेतीली सी मिट्टी होती है। जैसे आप आगरा में या मथुरा में देखेंगे, मथुरा में आपको तो खैर शायद इतनी रेतीली नहीं मिलेगी, आपको आगरा वाले हिस्से में काफ़ी सूखी मिट्टी मिलेगी जो एकदम भुरभुरी और छोटे छोटे ग्रैन्यूल्स की फॉर्म में होगी, यानी रवेदार होगी मिट्टी। तो यानी दो दो तरीके से बांटा गया, एक आपका गंगा के विशाल मैदान के एलुवियल नूतन और उपनूतन, और दूसरा बुंदेलखंडी है। अब गंगा में दो चीज़ें आती हैं, खादर और बांगर। इसी के बारे में आप पढ़ेंगे, छोटा मोटा पॉइंट है, कुछ नहीं है। तो देखिए आप हिंदी में हैं या इंग्लिश में, खादर को खादर ही लिखा जाएगा, बस इंग्लिश वाले इस तरीके से हो जाएंगे। और बांगर, ये आपका बांगर हो गया, ठीक है। जब नदियां मैंने आपको पढ़ाई थी तो वहाँ पर आपको एक छोटा सा पॉइंट बताया था कि खादर और बांगर कौन सा इलाका होता है, जो आपका ऊपर पतली सी पट्टी होती है। जैसे एक बता देता हूँ, ये अपना यूपी होता है, जैसे ये अपना यूपी है, तो ये इस तरीके की एक पट्टी है जो पहाड़ी क्षेत्र के बराबर है, तो ये आपका होता है भाबर और तराई का क्षेत्र, ठीक है। जहाँ पे पथरीला इलाका होता है वहाँ पर नदियाँ विलुप्त हो जाती हैं, उसके बाद नीचे आपके तराई के रीजन में नदियाँ दोबारा से बाहर को उभरती हैं, ठीक है। खैर वो मैंने सारी चीज़ें आपको रिवर्स वाले पोर्शन में बताई हैं, यहाँ पर बताने का दोबारा से कोई छोटा सा बस इंट्रोडक्शन दे दिया है मैंने आपको क्या होता है, ठीक है। तो जो गंगा के मैदान होते हैं यानी गैंगेटिक प्लेन होते हैं, उसके अंदर आपको दो तरीके की मिट्टियाँ मिलेंगी। पहला बांगर या पुरानी जलोढ़ मृदा, और दूसरा खादर या जमीन वो सॉरी नवीन जलोढ़ मृदा। यानी देखिए alluvial soil, alluvial soil, old alluvial, new alluvial. जो नई मिट्टी होती है उसको हम न्यू एलुवियल या फिर नवीन जड़ो जलोढ़ मिट्टी बोल देते हैं, और जो पुरानी होती है तो बांगर या एलुवियल सॉइल या पुरानी जलोढ़ मिट्टी, ठीक है। चलिए अब देखिए कैसे कैसे हम इसे पढ़ेंगे। तो सबसे पहले बांगर मिट्टी। बांगर मिट्टी के कुछ नाम हैं, अलग अलग इलाके में अलग अलग बोला जाता है। तो देखिए इसमें जैसे दोमट, मटियार, बुलई दोमट, पुरानी जलोढ़, ऊपरहार मिट्टी, पता होना चाहिए, क्वेश्चन यहीं से पूछा जाता है। बंगार को दूसरे या अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो दोमट, मटियार, बुलई दोमट, पुरानी जलोढ़, ऊपरहार मिट्टी। क्वेश्चन एक आपका यहाँ से बन सकता है, और पूछा भी गया है कि मिट्टियों का दूसरा नाम क्या होता है। इसके अंदर ये पूछ लिया जाता है बंगाल मिट्टी के अंदर कौन सा आपका जो पदार्थ होते हैं, ठीक है, वो कौन कौन से होते हैं। तो देखिए जो आपकी बांगर मिट्टी है उसके अंदर फास्फोरस और चूना होता है, नाइट्रोजन, पोटाश आदि पदार्थों की, देखिए आदि पे ये इन पर कुछ ध्यान नहीं देना, आपको मेन पता होना चाहिए नाइट्रोजन और पोटाश, यानी नाइट्रोजन और पोटाश की किसमें कमी रहती है, वो आपकी बांगर सॉइल में रहती है। और बांगर सॉइल में क्या मिलता है, वो आपका फास्फोरस और चूना मिलता है, ठीक है। और मैंने अन्य नाम बता दिया आपको, ये पता होना चाहिए। और मिलती किस जगह है ये, उत्तर प्रदेश के पूर्वी भागों में, यानी जो ईस्ट इलाका है वहाँ पर आपकी ये ओल्ड एलुवियल यानी बांगर मिट्टी देखने को मिलती है, ठीक है। चलिए इसके बाद आती है खादर मिट्टी यानी नई मिट्टी। उर्वरता यानी आप इसकी फर्टिलिटी मानिए, सो जो सॉइल की फर्टिलिटी होती है बांगर के हिसाब से, बांगर के अकॉर्डिंग खादर की जो मिट्टी होती है वो ज़्यादा आपकी फर्टिल फर्टाइल होती है, यानी ज़्यादा उसकी उपेक्षा और उसकी जो उर्वरता होती है, यानी जो उसमें फसल करोगे वो एक अच्छी मात्रा में फसल होती है, तो आपकी यानी उसकी वो सॉइल जो है अच्छी खासी फर्टाइल है, अच्छी उर्वरता है उस मिट्टी की। तो खादर की मिट्टी ज़्यादा अच्छी मानी जाती है खेतीबाड़ी के लिए एज़ कंपेयर टू बांगर मिट्टी, ठीक है। ये खादर की मिट्टी का जो विस्तार होता है नदियों के बाढ़ के मैदानों में होता है, यानी कि जहाँ से कोई नदी निकल रही, मान लीजिए ये नदी है, इसके जो आसपास का इलाका होगा यहाँ पर आपको ज़्यादातर खादर मिट्टी मिलते देखने को मिलती है। वो क्यों? क्योंकि देखिए ये हर साल <clears throat> मानसून आता है, नदियों में पानी बढ़ जाता है, तो जो ऊपर की मिट्टी होती है वो आगे को बह कर ले लेकर चली जाती है और नई मिट्टी ऊपर से बिछा देती है। इस तरीके से आगे यहाँ वाली मिट्टी आगे पहुँचा देगी, आगे वाली और आगे पहुँचा, इस तरीके से सर्कुलेट होती रहती है। तो इसलिए आपकी जो खादर मिट्टी होती है वो नदियों के किनारे पर ही देखने को मिलती है। ये खादर का जो इलाका होता है वो आपको ज़्यादातर नद, किसी नदी के बराबर के इलाके को खादर का इलाका बोल दिया जाता है। वो यही वजह है क्योंकि वहाँ की मिट्टी खादर होती है, ठीक है। चलिए खादर मिट्टी के अन्य नाम क्या होते हैं? देखिए नवीन जलोढ़ मैंने बता दिया, न्यू एलुवियल, कछरी, सिल्ट बलुआ, मटियार दोमट आदि। हिंदी और इंग्लिश दोनों में इसके यही नाम आपको याद करने पड़ेंगे। क्यों? क्योंकि ये लोकल नेम है यूपी के, ठीक है। चलिए फिर आता है खनिज की उपलब्धता। जैसे हमने उसमें पढ़ा था जो बांगर की मिट्टी थी उसमें आपको फास्फोरस और पोटा फास्फोरस और आपके दूसरी थी ये चूना, ये देखिए खनिज उर्वरता। इसी तरीके से जो आपकी खादर मिट्टी होती है इसके अंदर आपका चूना, पोटास, मैग्नीशियम और जीवांशों की अधिकता ज़्यादा होती है, ठीक है। चूना, पोटास, मैग्नीशियम, नाइट्रोजन, फास्फोरस और ह्यूमस की कमी इसके अंदर रहती है। तो दोनों में क्वेश्चन देखिए ये बन गया कि कौन सी मिट्टी में क्या होता है।
यहाँ से देखिए, जो बांगर की मिट्टी होती है उसके अंदर फास्फोरस और चूना होता है, इसके अंदर फास्फोरस चूना नहीं होता, सॉरी फास्फोरस और नहीं होता, चूना होता है। नाइट्रोजन दोनों में से किसी में नहीं होता, दोनों में कमी रहती है, इसलिए आप उसमें सफ़ेद रंग का जो खाद डालते हो, कट्टे मिलता है एनपी का, एनपी के कुछ करके उस नाम होता है उसका, नाइट्रोजन फास्फोरस पोटेशियम इस तरीके से, ठीक है। तो एनपी के इस तरीके से बोला जाता है, वो उसकी उर्वरता बढ़ाने के लिए आप उसमें खाद डालते हो, सफ़ेद सफ़ेद दानेदार खाद होता है, ठीक है। अब आपको समझ में आ गया होगा, इसीलिए सरकार बोलती है कि खाद डालने से पहले आप अपनी जो आप जिस मिट्टी को आप अगली फसल के लिए तैयार कर रहे हो उसका आप एक बार जो जांच इनकी लैब होती है, सॉइल लैब्स होती है, वहाँ पर एक बार उस मिट्टी को ज़रूर दिखाइए ताकि पता चले उसमें किस पदार्थ की कमी है और किस पदार्थ की कमी नहीं है। लेकिन ऐसा कोई करता नहीं है, सीधा अगर कोई फसल होती है तो उससे पहले खाद कंपलसरी कर दिया जाता है, जिसकी वजह से सॉइल की जो फर्टिलिटी है वो दिन ब दिन दिन ब दिन कम होती जा रही है। और जब फर्टिलिटी कम होती है लेकिन किसान को एक अच्छी मात्रा में फसल चाहिए होती है तो उसके अंदर वो और केमिकल डाल रहा है जो घूम फिर के एक वातावरण और ह्यूमन बींग्स के लिए काफ़ी नुकसानदायक हो रहा है, ठीक है। तो सॉइल लैब जो खोली गई हैं, किसान को, हर किसान को अपनी एक फसल से, क्योंकि देखिए हर फसल को एक अलग मिट्टी चाहिए होती है, अलग अलग मात्रा में कोई क्वांटिटी उसको पदार्थों की चाहिए होती है, तो इसलिए फसल से पहले एक बार अपनी मिट्टी को रिसर्च लैब में ज़रूर दिखाइए। अगर कोई इस वीडियो को देख रहा है गांव से रिलेटेड तो आप ये चीज़ आप ज़रूर समझिए, ठीक है। खैर चलिए, मैं थोड़ा सा आउट ऑफ टॉपिक हो गया था, वापस आते हैं। तो देखिए मैंने आपको खादर का ही बता दिया, उसका भी बताया, दोनों को पॉइंट सारे इसके चारों पॉइंट पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट है, आती है फिर एक लाल मिट्टी, यानी जिसे हम बोलते हैं red soil. Red soil, red soil कहाँ मिलती है? देखिए लाल लाल मिट्टी का जो विस्तार होता है वो बेतवा और धसान यानी नदियों के जल प्लावित क्षेत्रों में, ठीक है। कौन सा क्षेत्र यानी है? मिर्ज़ापुर सोनभद्र, जो नीचे का इलाका है रेड मिट्टी का, इसमें ज़्यादा आपकी आ, फसल उतनी कुछ खास फसल होती नहीं है, लेकिन जो फसल होती है वो इस तरीके से होती है, गेहूँ हो गया, चना हो गया, दलहन के कुछ फसलें हो गई, वो भी बड़ी मेहनत से होती हैं, स्प्रिंकलर यानी जो फुहार वगैरह लगा के होती हैं उस तरीके से फसलें होती हैं, या ये बारिश पर और नदियों पर निर्धारित है।
ठीक है, इसके अंदर आपके कमी किस, इसके अंदर तो आपको सारी कमियां देखने को मिलेंगी, जैसे नाइट्रोजन, जीवांश, फास्फोरस, चूना, खनिजों की ये इस सब में सभी कमी होती है। ठीक है, तो देखिए मैंने आपको इसमें कुछ, अब आपको इसमें याद क्या करना है, जितनी भी मैंने आपको मिट्टियाँ बताई, तो देखिए जितने भी मैंने आपको सॉइल बताई हैं अभी तक, उसमें आपको एक तो ये देखना है कि कौन सी सॉइल में किस चीज़ की कमी है या किस कौन से सॉइल में क्या है, यानी जो भी उसके अंदर पदार्थ मटेरियल होता है, जैसे नाइट्रोजन, जीवाश्म, ये जो होता है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। और मिट्टियों के नाम क्या होते हैं, जैसे आपने ऊपर देखा ये चीज़ देखी थी, इसके अन्य नाम ये आपको पता होने चाहिए। ठीक है, तो ये जो इसमें पॉइंट मैंने आपको लिखे हुए हैं बताए हैं, आप सिर्फ उसे ही करिए, उससे ज़्यादा आपको ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट देखिए कुछ थोड़े बहुत पॉइंट दिए हुए हैं। वायु अपवर्दन का उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र कौन सा है? अपवर्दन मतलब एरोजन, एरोजन या इरोजन। ठीक है, तो इसमें पूछा है कि जो सॉइल एरोजन होता है वायु की तरफ से सबसे ज़्यादा सर्वाधिक प्रभावित जिला कौन सा है? तो मथुरा और आगरा। यहाँ पर जो जितना भी एरोजन है वो सबसे ज़्यादा प्रभावित है, वो एयर की वजह से है, तो मथुरा और आगरा। फिर पूछा है जलीय अपवर्दन, यानी जो वाटर की वाटर से एरोजन होता है, तो देखिए जहाँ पर सबसे ज़्यादा बारिश होगी, बाढ़ आएगी, वहीं पर सबसे ज़्यादा आपको एरोजन पानी की तरफ से मिलेगा, यानी हिमालय का तराई क्षेत्र। ठीक है, नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश में टर्सरी मिट्टी से संबंधित क्षेत्र कौन से हैं? तो शिवालिक है। फिर है जल प्लावित नदी के किनारे पाई जाने वाली मिट्टी, ढू मृदा। ठीक है, फिर नेक्स्ट है बुंदेलखंड क्षेत्र की काली मृदा का यानी ब्लैक सॉइल को किस नाम से जाना जाता है, ये आप जरूर पढ़ लीजिएगा। रेगुर, करेल, कपासी मृदा यानी कॉटन सॉइल भी बोला जाता है ब्लैक सॉइल को। ठीक है, तो टोटल आपका ये टोटल सॉइल थी। ठीक है, तो देखिए अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आपको ये टोटल पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन हो जाइए, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप उस पर क्लिक कीजिए और डायरेक्ट ग्रुप से जुड़, जुड़ जाइए। वहाँ पर आपको हर वीडियो की अपडेट और हर वीडियो से रिलेटेड पीडीएफ मिलती रहती है। तो फिर से रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और कुछ प्रॉब्लम है तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई कर देता हूँ। अब मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद।